हरे कृष्णा दोस्तो मैं दीवती आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ हमारे यूटूब चैनल सपनों के रहसे में उमीद करती हूँ दोस्तों आप सब अच्चे होंगे, स्वस्त होंगे, मस्त होंगे भगवान की क्रपाप के उपर सदेब पनी रहे, आपका दिन मंगल में हो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि अगर सपने में आपको ऋदमरू दिखाई देता है तो इस सपने का क्या आर्थ होता है इस सपने से आपको क्या फल प्राप्त होता है दोस्तों डमरू को ध्वनी का प्रतीक माना जाता है सपने में भगवान शिवजी का डमरू देखना या आवास सुनना भी हमारे जीवन के लिए सुफल देने वाला सपना माना गया है वबने सास्ट के अनुसार यह सबना बहुत ही सुव सबना है यह सबना इस और संकेत करता है कि आपके जीवन में कैई महत्पून सकरात्मक बदलाव होने वाले हैं जैसे दोस्तों आपका मानसिक विकास, आतमिस्वास में व्रद्धी या आपकी परिशानियों का अन्त होने व होगा जिसके कारण आपके सारे कार्य अच्छे से पूरे होंगे डंभरू का सपना देखना सभी कश्टों को खत्म करने वाला सपना होता है यह एक सकारात्मक सपना है दोस्तों इसके अलावा इस सपनेकार्थ यह है वी है कि भगवान शिव की कृपा आपके उपर बनी हुई है और भगवान शिव आपसे बहुत ही प्रसन है दोस्तों उमीद करते हैं आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगती है तो आपसे एक छोटा सा नवी विदन है कि हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर अ जन्यवाद दोस्तों हरे कृष्णा दोस्तों मैं दीवती है